मित्रो मैं सौरप सर्मा और आप देख रहे हैं आरजे न्यूज आरजे न्यूज में आपका स्वागत है कोई इसके उपर समलेंगिक विभा का कानून बना जाता है तो आम आदमी की एक मजाक उसके जीवन से खिलवार उसका समय इस तर गिर जाएगा समाज में उसकी बेजती होगी समलेंगिक विभा के कोई सुनवाई ना की जाए सुप्रीम कोट से आगरह करते हैं समलेंगिक विभा को किसी रूप में कानुन तर्जा ना दिया जाए उसी पर कोई सुनबाई ना की जाए मेरा नाम गुंजन अगरवाल है और मैं अगरवाल महिला समिती की ओर से आई हूँ इस समय जो विशय चल रहा है समलेंगिक विभा के विपक्ष में हम लोग आए हैं और जो प्रकृती ने जो ब्यवस्ता की है मतला हमारी तो हई परिवार की विवस्ता लेकिर उसके अलावा प्रकृती विवस्ता की है यहां तक कि मनुश्यों के अलावा जान बरो पशुपक्षी हर में विवस्ता की गई है तो जो विवस्ता हमारी प्रकृतिक विवस्ता है उसको हम डैस्ट्राइ नहीं कर सकते और जब जब प्रकृति से खिलवार हुआ है तब तक उसका हम लोगों ने खामिया जाना देखा है उसको भुखता है तो उसके विरोध में हम लोग आया है कि सम्लेंगिक विवा जो है हो नहीं होना चाहिए नहीं होना चाहिए नहीं होना चाहिए च्रूली कि यदि इस तरीगेर उसको कानून से कानूनी रूप कर रहे हैं कि सम् लैंगिक यहां जो हमारे कंई हमारे जिसाह डेष में हमारा कारिबस्ता है जो हमारा culture है, जो अभी तक हमारी values है, यह concept उसके against है, तो definitely हम लोग उसका favor नहीं कर रहे है, हम उसके against हैं, और इसलिए हम जो है, जन जन के, हम शहर के आम आदमी के पास जाकर उसको इसके विशे में जांगरूप कर रहे हैं, और इस तरीके से सिगनेचर लेके उन लोगों से जो है अपील करवा रहे हैं अपनी राष्टपती जी के पास अपने चीफ जस्टिस के पास कि इस विशे को देखिए गंबीर्था को समझे और इसके विशे में कानून पारित नहीं होना चाहिए और इसका हम पूरी तरीके से विरोग कर रहे हैं हम लोग महिला जागरती मन से हैं अगरवाल सेवा समिती से हैं तो इस तरीके से अलग अलग संस्थाओं से जुड़े हो हैं और उन संस्थाओं के माध्यम से ही हम लोग जो है इस तरीके से आम लोगों तक पहुचके उन से सिगनेचर करा के लाए हैं कि स हमाज की व्यवस्ता हिलनी नहीं चाहिए हमारे यह कानून पारित नहीं होना चाहिए तो इसलिए हम लोग इसका विरोध करते हैं